अगर तोक्रियट करें कि हमने अनू नू लॉग फائल करंगा। नू लॉग फायल कर सके 묆 लूपकि दो सुदस्टानी कि अपने लॉग फायल बी तुम फायल लती इसमें टीन सेंसर आड़एञें इन्सदीचिस में इस में इंटर्वल 2-2 मिनट करता है कि अगर आपू स्टार्ट है करें करें गरामेंटर सेलेक्ट करके दो-2 मिनट में रिडिंग लेगा जितना time interval लेंगे उसी साब से दो-दो मिनट में reading लेंगे तो next है आपका इसमें जो एक important अगला है वर्टिकल प्रोफाइल जो हमने अभी करके देखा है तो वर्टिकल प्रोफाइल में क्या है वर्टिकल प्रोफाइल में दो चीज़े है सबसे इंपॉर्टेंट सबसे पहले तो इसका depth increment कितना रखना है आपने means आप कितना-कितना depth पे reading लेना चाहते हो वर्टिकल प्रोफाइल तो यह अभी 10 cm रखा है मने आप 1 meter भी कर सकते हो डिपेंडिंग आपके पास कितना चैनल में कितना पानी में तो 25 meter का इसका maximum होगा इस सेंसर का और उसमें बट सबसे पहले आपने यह देख लेना है कि जो यह सेंसर है इसको जीरो पर केलिबरेट कर देना है तो इसका मतलब है कि यह है तो इसका मतलब है कि यह calibration के लिए ready है तो we calibrate कर दिया हमने, calibration successful आगे है अब भी पर्टिकल प्रफाइल इसके बाद बाद बटिकल प्रफाइल इसको आप चैन्ज कर सकते हैं जैसे ज्यादा पानी है तो अगर आपको थोड़ा वन मीटर तो मीटर रखना तो उसी साफ से calibrate कर सकते हैं अनलाइन मोनेटरिंग में जाके तो बस विए सारे बाद ब्लाइक डाटेट थे जितने उसमें हम लोग बिल्कुल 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 डैफ्ट भी कर रखना तो तो टोटल नौथ है और एक चीज का इसमें ध्यान रखना है जैसे आप VOTEYOLL aboard से नीचे जा रहे हो ना तो ये arrow है ये red arrow एड़ के साथ है अगर आप UPर से नीचे जा रहे हो तो ये डाउन की तरफ होना चाहिए अगर आप नीचे से उपर लेना चाहरे हो तो उसको आप तक दो मतलब अप और डाउन का क्या मतलब जैसे इसमें आप जैसे पहले बिल्कुल डीप लास में डालना चाहरे है ठीक है 25 मिटर्स पे डाल गया है और नीचे से उपर की तरफ को आप फाइल लेना है और यह सेंपल है अभी 10 cm रखा है इसका जो Depth Increment है क्या इसका मतलब 10 cm पे Depth Increment का ही एक सेंपल लेंगे 10 cm पे next अगला 20 cm पे अगला 30 पे अगला 40 पे और आप एक 10 cm पे आप कितने सेंपल लेना चाहते है वह यह है, sample per measurement, means आपको 10th centimeter की height पे depth पे आपको कितने measurement लेना है, 1 लेना है, 2 लेना है, 3 लेना है, वो आपके डिपेंड करता है, normally हम 1 लेते हैं, 2 लेते हैं, 2 लेते हैं, 3 लेते हैं, बस उसके बास start कर देना है, फिर जैसे ही start, जैसे ही आप exactly उस particular height पे पहुंचोगे, 10 पे, तो within 4 seconds आपका reading ले लेगा, sample 1 आजा गया है, तो यहां पे current depth बता देगा आपको, first option है, current depth बता देगा कि आपका sensor है, कि इपनी height पे अधी, और next depth अपने आप बता देगा आपको कितने पे आपको release करना है, मतलब अगर current depth 0.10, तो next ओना 0.20, 0.20, yes, तो यह अपने आप बता release करोगे sensor को, जब 0.20 पे आएगा, जब 0.20 पे आएगा, तब ही वो within 4 seconds reading लेगा, otherwise अगर कम होगा, 0.19 होगा, या 0.21 जादा होगा, तो यह reading नहीं लेगा, यह लेगा, बिल्कुल exact जो आपका depth है, उसी पे, बस फिर यह, जो है, स्टार्ट कर लीजे, कर लेगा, स्टार्ट यह आपने depth भी लॉग कर देना इसमें, ताकि आपको पता लग जाए, फाइल में, कि कितने किने मीटर पर हमने, तो हम इसको start कर देते हैं, यह जो है, जैसे हमने start किया, online monitoring in progress आ गया, ठीक है, 0.20 पर यह, जैसे हमने start किया, online monitoring in progress आ गया, करन depth 0 है, next depth बता रहा है यह, 0.10 पर ले जाओ, यह बता रहा है कि इतने पर हम नीचे जा रहे हैं, यह बता रहा है, 0.2 आया, 0.03, maximum depth हमारे पास इतना ही था,